आज हम बनाने जा रहे हैं मखाने का खीर, जो पोषक तत्वों से भरपूर और स्वाद के साथ साथ सेहत के लिए भी खा काफ़ी फ़ायदेमंद माना जाता है। आमतौर पर मखाने का सेवन तो सभी लोग करते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि मखानों से तैयार खीर भी बहुत ही स्वादिष्ट होती है। यूँ तो भारतीय घरों में खीर खूब पसंद की जाती है। आज हम आपको चावल की नहीं बल्कि मखाने की खीर की रेसिपी बताएँगे। तो चलिए जानते हैं टेस्टी मखाने की खीर बनाने की आसान रेसिपी। मेरे चैनल Cook with Bala में आपका स्वागत है। मेरे अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि ये मेरा रेसिपी आपको कैसी लगी। मैं और एक बार मखाने का खीर बनाने का ज़रूर ट्राई कीजिएगा क्योंकि ये बहुत टेस्टी लगती है खाने में। तो चलिए बनाते हैं। मखाने का खीर बनाने के लिए सबसे पहले कढ़ाई में दो चम्मच देसी घी डालेंगे और ये makhana जो है ये डेढ़ कटोरी makhana है और इसे मीडियम और लो फ्लेम पर इसे भूनेंगे जब तक ये कड़क ना हो जाए। ये देखिए क्रंची आप तोड़िएगा ठंडा होने के बाद तो ये तुरंत टूट जाएगा हाथ से, तो उतना इसे भूनना है। मखाने की सेवन से तनाव कम करने से लेकर हड्डियाँ मजबूत होने तक, यहाँ तक कि वज़न भी कम करने में मदद करता है। मखाने तो बच्चों को ज़रूर खिलाना चाहिए और हमें भी खाना चाहिए। तो makhana तो आप लोग ऐसे भून कर तो खाते ही होंगे व्रत में, तो इस सावन आने वाला है, आप लोग इसका खीर बनाइए मखाने का और खाइए, सचमुच बहुत टेस्टी लगता है। ये देखिए makhana फ्राई हो गया है। अब इसे एक प्लेट में निकाल कर ठंडा होने के बाद इसे मिक्सी के जार में दरदरा पीस लेंगे। ये देखिए मैं मिक्सी के जार में मखाने को डाल दी हूँ। देखिए तोड़ कर भी दिखाती हूँ। ये देखिए कितना जल्दी टूट गया makhana, बहुत ही क्रंची बना है। ये देखिए इस तरह से दरदरा पीस लेना है, बहुत इसे बारीक नहीं पीसना है।
अब एक बर्तन लेंगे जिसमें आपको खीर बनाना है और उसमें आधा लीटर अमूल ताज़ा दूध डालेंगे। आप कोई भी दूध ले सकते हैं, अमूल गोल्ड या कोई भी, आधा लीटर लेना है, क्योंकि मेरा जो makhana है वो सिर्फ एक कटोरी ही होगा, क्योंकि डेढ़ कटोरी makhana मैंने लिया था पीसकर, वो पीसने के बाद एक कटोरी वो makhana होगा, तो एक कटोरी में आधा लीटर दूध काफ़ी है। अब दूध को गर्म करने से पहले थोड़ा-थोड़ा करके मखाने का जो पाउडर है वो इसमें डालेंगे और मिलाएंगे। दूध गर्म नहीं होना चाहिए, ठंडा ही दूध में इसे डालेंगे थोड़ा-थोड़ा करके, नहीं तो गर्म दूध में उसमें गुठलियाँ पड़ जाती है, इसलिए ठंडा दूध में ही इसे मिलाएंगे। इसे अच्छी तरह से मिलाने के बाद गैस को ऑन कर देंगे और लगातार इसे चलाएंगे, नहीं तो नीचे बैठ जाएगा। इसे लगातार चलाते हुए makhana को और दूध को पकाएंगे। इस तरह करने से धीरे-धीरे गाढ़ा होने लगेगा। ये देखिए धीरे-धीरे गाढ़ा होने लगा है दूध। देखिए कभी गैस को हाई करेंगे, कभी मीडियम करेंगे, मीडियम हाई फ्लेम पर इसे पकाएंगे। इसे लगातार चलाएंगे, नहीं तो नीचे बैठकर जलने लगेगा। अभी ये, अब ये देखिए दूध और makhana दोनों ही अच्छी तरह से पक गया है और गाढ़ा भी हो गया है। ये देखिए कितना जल्दी makhana का खीर बनकर तैयार हो जाता है। अब इसमें आधा कटोरी से भी कम इसमें चीनी डालेंगे। जिस कटोरी से makhana मैंने नापा था उसी कटोरी से आधा से कम चीनी इसमें डालेंगे। अब इसमें तीन इलायची का पाउडर और काजू को कूट कर इसमें डाल देंगे। ड्राई फ्रूट्स में आप और भी किशमिश, बादाम, पिस्ता भी डाल सकती हैं। मैंने इसमें सिर्फ काजू डाला है और इलायची का पाउडर।
अब इसे ढक देंगे। ठंडा होने के बाद इसे सर्व करेंगे। ये देखिए makhana का खीर कितना सुंदर और टेस्टी लग रहा है। खाने में भी टेस्टी लगेगा, देखने में भी सुंदर लग रहा है। इसे आप व्रत में भी खा सकते हैं, बच्चों को भी खिला सकते हैं और ये फटाफट भी बन जाता है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट।